नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Rawat Choudhary आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जिसके कारण आज का यूथ बहुत ज़्यादा परेशान है। क्लिनिक पे बहुत से पर्टिकुलरली मैं बात करूं, यंग बॉयज़ आते हैं जिनको मैस्टरबेशन या सेल्फ प्लेजर के कारण बाद में जाके लगने लगता है कि उनकी बॉडी में कई तरह के चेंजेस आए, कई तरह के साइड इफेक्ट्स आए, वो कई तरह का आप कह सकते हो एक सेल्फ गिल्ट उनको फील होने लगता है, एक आत्मग्लानि फील होने लगता है। उनको ऐसे लगता है कि हमने कुछ ऐसा कर दिया है जिसके कारण अब उनको ज़िंदगी भर परेशान होना पड़ेगा। उनको ये लगता है कि हमारी मैरिड लाइफ खराब हो गई, या अगर अभी मैरिड नहीं है तो आने वाले समय के अंदर मैरिड लाइफ उनकी खराब हो जाएगी। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मैस्टरबेशन या सेल्फ प्लेजर के बारे में कि इसके क्या-क्या साइड इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं और किस तरह से अगर आपकी लाइफ में कुछ ऐसा हो गया है तो कैसे आप होम्योपैथिक मेडिसिन से बिना कोई साइड इफेक्ट्स के, बिना कोई नुकसान के, बिल्कुल सेफ मेडिसिन है जिनको आप लेके और वापस आप इसको रिकवर कर सकते हैं थोड़ा सा अपने लाइफ स्टाइल में चेंजेस के साथ में। सबसे पहले तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि मैस्टरबेशन या सेल्फ प्लेजर कोई डिजीज़ नहीं है, यानी ये कोई बीमारी नहीं है, ये बिल्कुल एक नॉर्मल प्रोसेस है। आपका जो डेवलपमेंटल फेज है आपकी लाइफ के अंदर, आपके यूथ के अंदर, जैसे आपके आपकी बॉडी ग्रो होती है उसके अंदर ये बॉडी की एक नॉर्मल बिल्कुल एक प्रोसेस है जिससे हर बॉय गुजरता है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आप इसको एक बीमारी नहीं समझे, आप इस आत्मग्लानि के अंदर नहीं जाएं कि मैंने पता नहीं कैसा पाप कर दिया जो कोई नहीं करता, मैंने ये कर दिया। बिल्कुल ये एक नॉर्मल प्रोसेस है। जिस तरह से आपके बॉडी के बाकी सारे ऑर्गन काम करते हैं उसी तरह से आपके बॉडी के इन ऑर्गन्स के अंदर भी ये जो एक्टिविटी है बिल्कुल भी नॉर्मल है। लेकिन बात तब आती है कि हर चीज़ की जो एक्सेस है या अति है वो खराब होती है। हम रूटीन में जानते हैं कि excess of everything is bad, यानी हर चीज़ जो है वो चाहे कितनी अच्छी क्यों नहीं हो या चाहे हमारे लिए नुकसानदायक नहीं हो, लेकिन उसको अगर आप जरूरत से ज़्यादा करेंगे तो वो चीज़ आपके लिए खराब होगी। कुछ ऐसा ही, हाँ, अगर आपका एक्सेस मैस्टरबेशन की हैबिट रही है, अगर आपने गलत तरीके से ये काम किए हैं, अगर आपने कम एज के अंदर ये काम शुरू किए हैं और इसकी ओवरऑल एक्सेस हुई है, तो उसके कारण कई बार हो सकता है आपकी वहाँ पे जो नर्व्स है वो डैमेज हो जाए, यानी जो नसें हैं उनमें कोई तरह का डैमेज हो जाए, मसल्स में कई बार कोई तरह का आपको डैमेज देखने को मिल सकता है, आपको अपने प्राइवेट पार्ट्स के अंदर वीकनेस आप फील कर सकते हैं, आपकी जो आर्टरीज है यानी जो ब्लड सप्लाई, खून की नसें जो वहाँ ब्लड लेके जाती है, वहाँ पर भी कई बार जो है अननेसेसरी या कोई गलत तरीके से अगर इस एक्टिविटी को किया जाए तो वहाँ कोई डैमेज देखने को मिल सकता है, जिसके कारण आपको कुछ साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। कुछ साइड इफेक्ट जो एक्सेसिव मैस्टरबेशन से आपको देखने को मिल सकते हैं उसके अंदर अगर हम बात करें तो इंजरी हो सकती है आपके प्राइवेट ऑर्गन्स के अंदर। इसी तरह से आपको जो है ईडी यानी Erectile Dysfunction की प्रॉब्लम आप महसूस कर सकते हैं। आप इसके कारण बहुत ज़्यादा अगर है तो स्वप्न दोष की आपको प्रॉब्लम आ सकती है। आपको मैरिड लाइफ में प्रीमेच्योर इजैकुलेशन यानी शीघ्र पतन की आपको दिक्कत देखने को मिल सकती है। इसी तरह से आप अपनी बॉडी के अंदर फटीग यानी थकावट, कमजोरी, कमर दर्द या आपके टेस्टिस के अंदर पेन आ सकता है। आप अपनी याददाश्त में कमजोरी देख सकते हैं, आप देख सकते हैं कि आपका फेस डल हो रहा है, आप वेट लॉस हो रहा है, ओवरऑल कई बार देखने को मिलता है कि आपके गाल बिल्कुल चिपक जाए। फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें तब है जब आप इस एक्टिविटी को एक्सेस करते हैं या गलत तरीके से करते हैं तो आपको ऐसे साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। इसको अब ठीक कैसा जी, इसको अब ठीक कैसे किया जाए? देखिए, अगर ठीक करने की बात है तो सबसे पहली बात तो आपको पता है कि हमने ये गलत हरकत की है, तो सबसे पहले तो इसको वहीं तुरंत आपको रोकने की ज़रूरत है, इसको आपको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। जो एक्सेस है उसको आप बिल्कुल बंद करें और इसलिए लिमिटेड ही होना चाहिए। इसके लिए मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आपको थोड़ा सा अपनी लाइफ स्टाइल में आपको चेंजेस करने की ज़रूरत है। आप देखें कि आपकी जो है सबसे ज़्यादा दिक्कत तो देखने को मिलती है एक्सेस ऑफ सोशल मीडिया का यूज़ या सोशल मीडिया का गलत तरीके से यूज़, उसमें हर टाइम कुछ एडल्ट कंटेंट देखना या दूसरी अननेसेसरी ऐसी जो है वीडियोस देखना या ऐसा कंटेंट के अंदर बार बार अगर आपका एक्सपोजर होता है तो उसके कारण आपके अंदर ऐसे थॉट्स ज़्यादा आते हैं जिसके कारण आप ऐसी एक्टिविटीज़ में बार बार इन्वॉल्व होने लगते हो। तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप जो है ऐसे जो है अननेसेसरी सोशल मीडिया के यूज से बचें। आप कोशिश करें कि आप रात के अंदर पर्टिकुलरली जब सोने जा रहे हैं तो नींद लेने से कम से कम एक दो घंटा पहले आपके मोबाइल जो डाटा है उसको आप बंद कर दें, बिल्कुल नेसेसरी उतना यूज़ करें, उसके अलावा आपको अननेसेसरी मोबाइल यूज़ नहीं करना चाहिए। ये मैं आपको इस बेस पे कह रहा हूँ क्योंकि मैंने देखा क्लिनिक पे जो यूथ आता है जब उनसे बातचीत होती है तो मैक्सिमम लोग यही कहते हैं कि जब हम अकेले होते हैं, जब हम नाइट में होते हैं, जब हम कोई मोबाइल वगैरह देख रहे होते हैं, कुछ ऐसा कंटेंट आ जाता है या हम खुद ऐसा कुछ कंटेंट सर्च कर लेते हैं जिसके कारण बार बार ऐसे विचार आने लगते हैं और हम इस तरह की एक्टिविटी करने लगते हैं। तो मैं सबसे पहले आपको एडवाइस करूंगा कि आप इससे बचें। आप नाइट के अंदर कोशिश करें कि आप अच्छी बुक्स पढ़ें, आप स्टूडेंट हैं तो अपने सिलेबस की बुक्स पढ़ें, आपका कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसकी बुक पढ़ें, या कोई आप दूसरी जो है जनरल जो है पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की, सेल्फ नॉलेज की, इस तरह की आप बुक्स को पढ़ सकते हैं। उसके बाद हम बात करें तो आपकी जो ईटिंग हैबिट्स है वो अच्छी रखें। आप देखें कि अगर आपको इस तरह से बॉडी में कमजोरी आई है, थकावट फील कर रहे हैं, या ओवरऑल जो भी हमने लक्षण बात की अगर इस तरह के लक्षण है, आपको अपनी बॉडी को वापस चार्ज करने की जरूरत है। आपको चार्ज करने की जरूरत है बॉडी को अच्छी रेस्ट देने की, यानी आपकी एक साउंड स्लीप हो। उसके साथ के अंदर बॉडी को बिल्कुल आप हेल्दी डाइट लें। आपकी डाइट जो है जितने फ्रूट्स होंगे, जितने वेजिटेबल्स होंगे, जितना आप ड्राई फ्रूट्स लेंगे, जूसेस लेंगे, इस तरह से आप हेल्दी जितना डाइट लेंगे आपकी बॉडी के अंदर किसी भी तरह से अगर कोई भी नुकसान हुआ है तो आपको रिकवर करने में मदद मिलेगी। उसके साथ मैं आपको एडवाइस करूंगा आपको फिजिकल एक्टिविटी जरूर करें, एक घंटा फिजिकल एक्टिविटी करें। आप कोई भी स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व हो सकते हैं, आप स्विमिंग कर सकते हैं, आप साइकिलिंग कर सकते हैं। योग और प्राणायाम मैंने देखा है कि ऐसे के अंदर आपकी बहुत ज़्यादा मदद करता है, पर्टिकुलरली वो योग जो कि आपके लोअर एब्डोमिनल मसल्स पे काम करते हैं, अगर आप उनको अपनी लाइफ में शामिल करते हैं तो अगर आपको इस एक्टिविटी के कारण इस तरह की कमजोरी आई तो आपको दूर करने में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। इसी तरह से मैं एक एडवाइस और ये दूंगा कि अकेले रहने से बचें। जब आप घर पे हैं तो कोशिश करें अपने सारे फैमिली मेंबर्स के साथ बैठें, अकेले रूम में जाके आप बैठने की कोशिश नहीं करें। जब आप सारे फैमिली मेंबर्स के साथ होंगे तो आप अपनी बाकी हेल्दी चीज़ों के अंदर इन्वॉल्व होंगे और इस तरह के विचार आपको अननेसेसरी आएंगे नहीं। और बाकी टाइम भी अपने फ्रेंड्स के साथ भी जो है आप अपना टाइम ज़्यादा से ज़्यादा बिताएं। ये कुछ हमने बात की कि आपको लाइफ स्टाइल में क्या चेंजेस करना चाहिए। इसके साथ होम्योपैथी के अंदर आप जानते हैं कि बहुत ही अच्छी अच्छी मेडिसिन आती है जिनका कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है और जिनको आप लेते हैं तो आपको इसके साइड इफेक्ट, जो मैस्टरबेशन के साइड इफेक्ट्स आपके बॉडी में आए उसको रिकवर करने में भी मदद मिलेगी। इसमें सबसे अच्छी मेडिसिन जो मानी गई है वो स्टेफिसेग्रिया। स्टेफिसेग्रिया एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसको 30 पोटेंसी में आप कुछ समय तक सुबह शाम ले सकते हैं और उसके बाद में इसको 200 पोटेंसी में आप वीक में एक बार भी ले सकते हैं। आप देखेंगे कि इस तरह के साइड इफेक्ट जो भी आप में आए हैं उसमें बहुत तेजी से रिकवरी आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट हमारी इसके अंदर मेडिसिन है acid phos mother tincture. Acid phos mother tincture भी वो लोग जिनको कि सेल्फ प्लेजर मैस्टरबेशन के कारण कोई भी तरह के साइड इफेक्ट जो बॉडी के अंदर, जैसा भी हमने बात की, अगर इस तरह के आ रहे हैं तो ऐसे के अंदर एसिड फोस मदर टिंचर की 5 बूंद आप सुबह शाम एक कप पानी के अंदर डाल के घूंट घूंट करके लीजिए और एसिड फोस मदर टिंचर को आप खाना खाने के लगभग 15-20 मिनट या आधे घंटे बाद के अंदर सुबह शाम लेते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी बॉडी के अंदर इसके साइड इफेक्ट्स हैं जो भी हम डिस्कस कर रहे थे, ईडी, पीएमई या आपको शारीरिक कमजोरी आ रही है, मानसिक कमजोरी आ रही है, ये जो भी साइड इफेक्ट्स हैं उन सब के अंदर आप देखेंगे बहुत तेजी से आपको एक रिकवरी देखने को मिलेगी। फ्रेंड्स, इसके अलावा भी बहुत सी मेडिसिन आती है जो एज पर आपकी नीड, आपके सिम्टम्स के अकॉर्डिंगली आपके डॉक्टर्स आपके लिए प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। मैंने जो दो बेस्ट मेडिसिन है मेरे क्लिनिकल एक्सपीरियंस से देखा है वो मैंने आपके साथ शेयर की है। इसी के साथ मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत लाभकारी साबित होगा, आपके बहुत सारे कंफ्यूजन को दूर करने में मदद करेगा और अगर आप भी कोई ऐसी प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो डेफिनेटली ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। इसी तरह से मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे मैं जैसे ही कोई वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.